क्या हाल है सभी साथियों का? आज हम लोग इस किताब जिसका नाम है the psychology of money by Morgan Housel, इसका विश्लेषण करने वाले हैं, यानी कि इसके फर्स्ट चैप्टर की थोड़ी सी समरी देने वाला हूँ समझाने के लिए कि इस किताब में क्या लिखा है। आ, कई सारे लोगों ने गुजारिश करी थी कि समरीज वापस आएँ, समरीज वापस आ चुकी हैं। और समरीज बनाने के ऊपर एक नोट ये है कि समरी बनाने के लिए ना आपको किताब को पूरा पढ़ना पड़ता है और फिर नए सिरे से समझाना पड़ता है, तो it is a time intensive process, इसलिए मैं इसको चैप्टर बाय चैप्टर समझाने की कोशिश करूँगा। एनीवे, तो पैसा या पैसे की PSYCHOLOGY क्या है, ये लिखा है Morgan Housel ने। मॉर्गन ने अपने इंट्रोडक्शन के अंदर ये बात लिखी है कि देखो ऐसा है, बहुत सारे लोग फाइनेंस पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, ट्रेडिंग सीखते हैं, आजकल क्रिप्टो भी आ गया है, एन एफ टीज़ आ गई हैं, न जाने ये जो पैसा होता है इसके साथ हम क्या क्या चीज़ें करते हैं, किस किस कॉन्टेक्स्ट में से यूज़ करते हैं और हमारी इसकी समझ भी किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट होती है। पर मॉर्गन कहता है बड़ी कम रिसर्च हुई है, बड़ी कम राइटिंग हुई है पैसे और हमारे बिहेवियर को लेके समझ के, अपार्ट फ्रॉम जो ये इरेशनल डिसीजन मेकिंग जो इकोनॉमिक्स के अंदर होती है, जिसे हमने फील्ड का नाम दिया है बिहेवियरल इकोनॉमिक्स, उसके अलावा या फाइनेंशियल मास्टर क्लासेस या फाइनेंस के अंडरस्टैंडिंग के अलावा हम जिस तरह से पैसे से रिलेट करते हैं, पैसे की मान्यता हमारी ज़िंदगी में किस प्रकार से हम पैसे को यूज़ करते हैं, उस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं हुआ। तो मॉर्गन ने एक छोटा सा आर्टिकल लिखा था the psychology of money करके। जब उस पर एक मिलियन व्यूज़ आए तो मॉर्गन ने भी यूट्यूबर्स की तरह सही समझा कि इस पर तो किताब लिखी जा सकती है, तो उसने किताब लिखी और Twitter के थ्रू स्प्रेड करी और आज ये किताब बहुत ही प्रसिद्ध है। इसके पहले चैप्टर में जिस बात को लिखा हुआ है उस बात को पढ़ के मेरे को इतना बढ़िया लगा, because suddenly all the crazy people in my life including myself, we all make sense. पहले चैप्टर का टाइटल है नो वन इज क्रेजी, कोई भी आदमी पागल नहीं, कोई भी औरत पागल नहीं। मॉर्गन कहता है लोग अपने पैसे से अतरंगी चीज़ें करते हैं, हज़ार हज़ार डॉलर के बिल लेके या पाँच सौ की गड्डी लेके यहाँ से वहाँ उड़ाते रहते हैं, ये तेरे को पकड़ाया, तेरे को पकड़ाया, तेरे को पकड़ाया। ऐसे ऐसे लोग भी होते हैं जो तीस तीस साल तक बिल्कुल भूखे रहते हैं, लेकिन उनकी अगर तुम काल कोठरी खोल के देखो तो पैसा ही पैसा भरा हुआ होता है। आ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने सारे पैसे को नशे में लगा देते हैं और उसे जायज़ समझते हैं। ऐसे भी लोग होते हैं वॉरेन बफे की तरह जो स्ट्रेटेजिकली खेलते हैं और अपने पैसे को कंपाउंड करते हैं और नॉर्मल से जीवन जीते हैं। तो इतने तरीके के लोग हैं जो पैसे के साथ क्या क्या करते हैं। तो सबसे पहले कहता है ये कोई भी, इनमें से कोई भी इंसान पागल नहीं है। ये सब के सब पैसे को उस तरह देखते हैं जैसे इनके पर्सनल एक्सपीरियंस इन्हें सिखाते हैं, और इनके पर्सनल एक्सपीरियंस को फिर ये अपने वर्ल्ड व्यू में फिट करते हैं और बोलते हैं कि मैंने पैसे के साथ एक्स करा या पैसे के साथ वाई करा बिकॉज ये रीज़न, और वो जस्टिफाई कर लेते हैं। तो अपने मन के अंदर कोई भी पागल नहीं है अपने पैसे के यूज़ को देख के। हम लोग देखते हैं कई लोग बीस हज़ार रुपये का जूता खरीदते हैं, हम बोलते हैं यार ये कितनी घटिया बात है। हम लोग देखते हैं कोई इंसान जो लखपति है वो दस रुपये नहीं देने को तैयार किसी टॉफ़ी के लिए या चॉकलेट के लिए, हम बोलते हैं ये किस तरह का आदमी है, कितना कंजूस है।
पर हम ये भूल जाते हैं कि इस इंसान की ज़िंदगी में ऐसा कुछ हुआ होगा जिसकी वजह से इसके ओपिनियंस पैसे को लेके, यानी कि अगर वो मूजी है, यानी पैसे बचाने की कोशिश करता है या फिर बहुत ज़्यादा खर्चीला है, तो वो क्यों हुआ, उसका पैसे को लेकर डिस्ट्रस्ट क्यों है, वो ये क्यों समझता है कि पैसा सिर्फ इन तरह के लोगों को मिलता है, इन तरह को नहीं मिलता। दुनिया में नवल रविकांत और कार्ल मार्क्स जैसे दो एंड वाले लोग क्यों हैं, ऐसा क्यों है? तो इस सब का कारण यही है क्योंकि सबके एक्सपीरियंसेस अलग हैं। सेकेंड हैंड मैं तुम्हारा पैसों का एक्सपीरियंस पढ़ सकता हूँ कि तुम बहुत पूरे पुअर परिवार से आते हो आ, या तुम बहुत अमीर परिवार से आते हो, लेकिन जब तक मुझे उसका आभास नहीं है, जब तक मेरे को उसका एक्सपीरियंस नहीं है, मेरे को वो सिर्फ बात दूर से समझ में आएगी, मैं उसको एक्चुअली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। तो इसका एग्जाम्पल लेते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का एक टाइम पे कैंपेन एडवाइज़र था, जब 2016 में डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन के लिए तैयारी वारी कर रहा था कि मेरे को बनना है प्रेसिडेंट, तो उस टाइम पे उसका एक एडवाइज़र था स्टीव बैनन नाम का। अच्छा, स्टीव बैनन जो है वो कुछ समय तक ultra right right wing conservative news outlet Breitbart का एडिटर भी रहा है। पर स्टीव बैनन का जो पैसे को लेके या डेमोक्रेट्स को लेके या इंस्टीट्यूशंस को लेके जो ट्रस्ट गिरा वो इसलिए गिरा क्योंकि जब ये फाइन ये फाइनेंशियल मार्केट वाले, वॉल स्ट्रीट वाले हरकतें करते रहते हैं कुछ ना कुछ स्कीम, ऐसी किसी स्कीम में उसका बाप फंस गया और शायद रिसेशन में सब कुछ हार गया। तो उसने उसको वो सब देखा, उसने रियलाइज़ करा कि ये साले इंस्टीट्यूशन वाले भी करप्ट हैं, ये यहाँ से पैसा भी कमाया हुआ भी करप्ट है, इसलिए मेरे को अपनी पॉलिटिकल you know ideology change करनी पड़ेगी। तो स्टीव बैनन का एक्सपीरियंस ये था पैसे के साथ। अच्छा, माइक टाइसन लेते हैं, को बोलेगा भाई बताओ माइक टाइसन एक अपने पैसों से एक टाइगर क्यों खरीदता है? उसके रहे होंगे ज़िंदगी में ऐसे अतरंगी लोग जहाँ पे उसने इतना पैसा नहीं देखा होगा, उसको लगा होगा कि यार मतलब क्या होता है कि जब आपके ज़्यादा पैसे नहीं होते, मैं अगेन मैं सिर्फ मैं रिलेट नहीं कर सकता उससे, उसकी मैं चीज़ को एनालाइज कर सकता हूँ और सोच सकता हूँ क्या उसके मन में क्या चल रहा होगा अगर उसने टाइगर खरीदा था। तो आप ऐसी चीज़ें करते हो। He probably must have seen in the hood जहाँ पे वो पैदा हुआ होगा, या स्ट्रीट्स में, या फिर पुअर इनकम ब्लैक फैमिली के अंदर कि लोग ब्लिंग खरीदते हैं, अजीब अजीब एग्जॉटिक चीज़ें खरीदते हैं दिखाने के लिए कि स्टेटस सिग्नल करने के लिए, है ना। ऐसे ही फिर उसके बाद रिच डैड पुअर डैड जैसी किताबें आई जहाँ एक अमीर और गरीब बाप के अंदर फ़र्क दिखाया गया। तो ये हम मान सकते हैं, चाहे आपके पेरेंट्स अपर क्लास हैं, बिल्कुल ही एकदम पावर्टी लाइन के अंदर हैं, मिडिल क्लास हैं, उनका वर्ल्ड व्यू पैसों को लेके वो हर रोज़ एक्सप्रेस करते हैं, वो उनकी स्पेंडिंग, सेविंग, एक्सपेंसेस, बजटिंग हर चीज़ में दिखता है। और फिर आप उनका व्यू सुनते हो, आपको रियलाइज़ होता है शायद आपके लाइफ एक्सपीरियंसेस ऐसे नहीं है। भाई एक किसान का बेटा जो ज़मींदार बनता है, मतलब फैमिली के अंदर आप एक ट्रांजिशन पॉइंट देखो, एक किसान है, वो दिन रात मेहनत करता है, दिन रात मेहनत करता है, इवेंचुअली इतनी ज़मीन ले पाता है कि वो एक ज़मींदार बन जाता है। उसका बेटा ज़मींदार का बेटा बनेगा और हो सकता है सेकंड जनरेशन ज़मींदार बन जाए। तो उसने वो वाला अभाव नहीं देखा जो किसान ने देखा है, बिकॉज उसने अभाव नहीं देखा तो उसका पैसों का नज़रिया देखने का ज़िंदगी में अलग है। किसान कितना भी बोलता रहे कि 1947 के बाद एक रोटी नहीं थी, हम लोग घास पे जिए या दो रुपये कमाएं, उसको दूर से समझ में आएगा, लेकिन अगर वो एक ऐसे समय में पैदा हुआ है जहाँ पे चांदी ही चांदी है, उसे कोई दिक्कत थोड़ी है। यही कारण है कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो नाइन्टीज़ के डॉट कॉम बूम के अंदर चले गए थे सिलिकॉन वैली यहाँ से, इंडिया से। तो ये इकोनॉमिस्ट ये भी मानते हैं कि आपकी जो रिस्क लेने की एपेटाइट होती है ना, है ना, वो आपकी पर्सनल हिस्ट्री पर निर्भर करती है। अब मैं किसी इंडिया के कॉलेज के अंदर हूँ जहाँ पे इतना चलो काम नहीं हो रहा, सडनली यूएस कहता है भाई हम डॉट कॉम शुरू कर रहे हैं, इंटरनेट का एरा आ रहा है, डब्ल्यू डब्ल्यू का, फटाफट आ जाओ अपना पैक वैक करके। तुम वहाँ पहुँचते हो, तुम देखते हो एड़े तिरछे अजीब अजीब तरीके के लोग, सबको नौकरियाँ मिल रही हैं, सब पैसे कमा रहे हैं। तो तुम्हारा रिस्क एपेटाइट बड़ा हाई है, तो सुंदर पिचाई जैसे लोग खड़े हो जाते हैं, बहुत सारे इंडियंस खड़े हो जाते हैं। तो आज भी ये लोग फिर उस तरह के रिस्क ले सकते हैं जो ऐसे लोग नहीं ले सकते जो बहुत ही रिसेशन, बहुत ही मंदे के टाइम पे पैदा हुए। तो जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं इसके अंदर पैसे, इसी को और एक्सप्लेन करने के लिए कि हाउ कि कोई भी इंसान पागल नहीं होता पैसे को लेके। भाई बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स आती हैं कि भाई चाइना के अंदर पटाखे की फैक्ट्री हैं जहाँ बड़ी हार्श कंडीशंस हैं। अक्सर जो ये फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ होती हैं ये एक बड़े आ, क्या कहते हैं सिंपथेटिक लुक से इन चीज़ों को देखती हैं कि देखो वहाँ यूलान में कुत्ते कट रहे हैं या ऐसे कुछ हो रहा है, जो भी कुछ है, और बोलते हैं बताओ वर्कर्स पे क्या बीतती होगी, जो कि जायज़ बात है। वो उनका वर्ल्ड एक्सपीरियंस है, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इतनी बढ़िया है, इतनी ठाट बाट है कि वो इस तरह की चीज़ सोच सकते हैं। लेकिन इकोनॉमिस्ट ने ये रिपोर्ट करा कि जब आप न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर आया था कि एक पटाखे की फैक्ट्री की जो एक वर्कर हुआ करती थी उसके नेफ्यू से पूछा भाई तेरा क्या मानना है इस बात पे कि अत्याचार वगैरह हो रहा है? बोला वो सही में बोलता है कि इससे पहले मेरी जो आंटी थी वो तवायफ थी, तवायफ थी यानी प्रोस्टिट्यूट, तो उससे बढ़िया तो ये स्मॉल वेजेस, ये स्मॉल लेबर, ये पटाखे की फैक्ट्री में नॉर्मल काम करना बेहतर है। अब उसने इतना अभाव देखा, इतने बुरे सर्कमस्टांस देखे कि वो प्रोस्टिट्यूशन से बेहतर वो पटाखे की फैक्ट्री है। लेकिन ये बात एक आवाकाडो खाने खाने वाले, यूएस के कॉफ़ी पीने वाले, अच्छे न्यूयॉर्क के लॉफ्ट में रहने वाले इंसान को नहीं आएगी समझ। वो समझ सकता है कि थर्ड वर्ल्ड वाले ऐसा क्यों चाहते हैं या उनके मन में क्या वो है, बट वो उस लेवल पर रिलेट नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो किसी के लिए कुछ चीज़ अत्याचारी है, किसी के लिए वो एक इम्प्रूवमेंट है, है ना। मतलब कल को मैं टांगा चलाता था, आज मैं ऑटो चलाता हूँ। अब यूएस का बंदा आके बोलेगा बताओ कितने पोल्यूशन में चलाता है, बताओ पूरे दिन बैठना पड़ता है, पॉस्चर वॉस्चर। तो ये this this is this is how we realise कि no one is crazy, everyone thinks about money and spends money and saves money based on their life experiences, है ना। आप उसके बारे में कुछ कर ही नहीं सकते। जैसे लॉटरी का एग्जाम्पल लेते हैं, तो लॉटरी के अंदर सीन क्या होता है भाई, लॉटरी वाला इंसान बोलता है कि यार मैं तो पूरे टाइम तंगी में ही रहता हूँ, मेरे पास तो पैसा नहीं है। एक ही तरीका है इस तंगी से बाहर निकलने का, लॉटरी देता रहता हूँ, you know like lottery की टिकट खरीदता रहता हूँ, कभी ना कभी नहीं तो फटेगा। तो ये बड़ा कॉमन फिनोमिना है, आप यूएसए के अंदर देख लेना, मैं जब खुद भी यूएसए के अंदर था, जितने सारे लोग जो लॉटरी के टिकट खरीदते हैं वो ज़्यादातर होमलेस होते थे। वो आते थे अपना कुछ सैंडविच वैंडविच लेते थे छोटा मोटा कि आज का ये यही मिलेगा खाने का। साथ में बाकायदा ऐसे पीछे कैशियर से बोलते थे यार वो वाला रोल दियो लॉटरी का, चुनते थे, नहीं नहीं वो वाला वो वाला वो वाला, तो पूरा गेम चल रहा होता था। एंड इट मेक्स सेंस, मतलब तुम्हारे पास वैसा ही पैसा खर्च करने को नहीं है, पर तुम फिर भी इस माइंडसेट में जीते हो कि ये अगर लॉटरी टूट जाएगी तो ना जाने मैं कितना धनी हो जाऊंगा। तो क्या वो होमलेस लोग क्रेजी हैं जो लॉटरी में पैसे खर्च करते हैं? नहीं। उस तरह से क्या वो लोग क्रेजी हैं जो नॉर्मली पैसे कमाते हैं? नहीं। Again it all comes back to your personal experience about how you have seen money, what you have grown up with. मतलब अगर जैसे मेरे ज़िंदगी में चौबीस साल बीते हैं और चौबीस साल के अंदर मैंने पैसे के साथ डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंसेस करे हैं, तो वो दुनिया के ओवरऑल एक्सपीरियंसेस के अंदर point zero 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 one percent होगा, पर मेरा पैसे को देखने का नजरिया अस्सी परसेंट मेरा वर्ल्ड व्यू भी डिसाइड करेगा। ऐसा मैं नहीं, ऐसा Morgan Housel कहता है पहले चैप्टर के अंदर। अच्छा, पर अब करें क्या? मतलब कई सारे लोग ये भी बोलते हैं कि नहीं नहीं ऐसा कोई क्रेजी वेजी नहीं हूँ मैं, मैं एक्चुअली डेटा के बेसिस पे करता हूँ। लोग जेफ बेजोस का बखान करते हैं कि भाई ये यू नो बड़ा डेटा ड्रिवन सीईओ है और ये सब है, all is well and good. पर Morgan Housel ये कहता है कि देखो उसके अंदर भी ना आप बेशक से स्प्रेडशीट बिछा लो, बिछाओगे तो आप कंपनी के इन्वेस्टर्स के अंदर ही या अपने बोर्ड रूम के अंदर ही, जहाँ पे आपकी एक इमेज है, एक रेपुटेशन है, थोड़ा ईगो, थोड़ी कंपनी, थोड़ा समय, मतलब कोई न्यारे प्यारे ने बोल दिया यार तेरी तो नेटवर्थ कम हो रही है, तो वो भी इन्फ्लुएंस करेगा ना आपके पैसे के डिसीजन को, चाहे आपने कितना ही डेटा पढ़ लिया हो। तो ये तो हम भूल ही जाते हैं कि हम पागल हैं, क्योंकि हम सब अभी से फिगर आउट कर रहे हैं। हम सब इसे फिगर आउट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मेरे दोस्त, मतलब उन्नीस सौ पचपन के अंदर न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट करा कि चलो रिटायरमेंट ना एक यूनिवर्सल राइट है, सबको देते हैं, पर रिटायरमेंट को इंप्लीमेंट करते करते कि भाई रिटायरमेंट के लिए सेविंग करनी होती है, नाइनटीन एटीज़ लग गए, इंडिया में तो और लेट आया, ठीक है। ऐसे ही कुत्तों को हम लोगों ने दस हज़ार पहले, दस हज़ार साल पहले डोमेस्टिकेट कर लिया था, भाई ये अब से ये वाइल्ड नहीं, अब से ये हमारा है, हमारा कुत्ता है, हाँ भाई टॉमी यहाँ जा वहाँ जा, जो भी नाम होगा तुम्हारे कुत्ते का। पर कुत्ते के अंदर भी आज भी उसके एंसेस्टर्स के यू नो वो हैं फैक्टर्स, उसमें कुछ कुछ जेनेटिक्स, कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो एकदम बिल्कुल एंशिएंट हैं। तो ये पूरा का पूरा मॉडर्न फाइनेंशियल सिस्टम तो खाली बीस से पचास साल पुराना है। हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम पैसे का सही डिसीजन करेंगे? इससे साबित होता है मेरे दोस्तों, when it comes to money, when it comes to the psychology of money, the most important thing to learn is no one is crazy. Everyone is acting on the current mental model available to them and the information they have. Whatever makes sense to them. उसी के बेसिस पे वो पैसा खर्च करते हैं, सेव करते हैं, उड़ाते हैं, गुराते हैं, जो करना होता है वो करते हैं। ठीक है? So this is chapter one of Morgan Housel's book, Psychology of Money. See you in the next one.